कि अज़िए कि अज़िए कैसे हो सारे बढ़िया चलो टेंथ किलास में होगे आप लो पड़ाई के ध्यान देना पहलावास गाउंस अगर कोई है और पढ़ना चाहता है दर सब्जेक्ट फिजिक्स केमेश्ट्री मैथ बायो जो भी तो आप मुझे कॉंटेक्ट कर सकते हो स्कूल में नहीं जाया किसी तरह से आप स्कूल में ना जाने के वज़ए से कुछ इसलिए बस रहा है और आप ट्यूशन चाहते हो किसी तरह आप मु बटक नहीं जरूरत नहीं है और आप डैमो ले सकते हो आपके और बस यह अच्छी जगह है और हम से पाच्छी ज़्यादा बच्चे हम किसी क्लास में लाउड नहीं कर रहे हैं तो हमारा चल रहा है आप जोईन कर सकते हो चलो अच्छो आज का लेक्शे सुरू करते हैं मेर सब्सक्राइब बढ़ लिया आज बहुत इंट्रेस्टिंग चीज़ बढ़ें हैं पीएच पीएच देख इसकी फूल फॉर्म होते हैं पावर ओफ हाइड्रोजन पावर ओफ हाइड्रोजन याद रख लेना आप सब पच्छे लिखते टाइम बहुत ज़्यादा गलती करते हैं पी छोटा होता है एच बड़ा होता है एच होता हाइड्रोजन के लिए तो सिद्धी सी बाहत है पी है कुछ हाइड्रोजन से लेक्टिद हमने कंसेंटेशन पढ़िए कि आसेड़ किसपे करते हैं हाइड्रोजन आयन कितनी दे रहा हूँ ज्यादा दे रहा थो स्ट्रॉंग एच कंदे रहा है तो स्ट्रोग बेस कंदे रहा थो वीड़ास सारी कहानि यहीं पर चलती है है पॉजिटिव और गमेडिप हमें पड़ना है पी है तो जो कि लिद्ट करने के लिए नहीं बता सकते हैं यह 50 रुपय वाई वाले से गरीब है ज़िसे से गरीब हो गया numéro तो compare जब भी हम करते हैं तो compare करने के लिए हमारे पास numbers होने चीए हम यह नहीं कह सकती compare किस से कर रहे हैं यह पता होना चीए तो ऐसी acid और base के बारे में हमें पता चल गया कि strong acid है weak acid है कितना strong है कितना weak है उसके लिए तो हमें क्या करना पड़ेगा amount quantitatively पढ़ना पड़ेगा कि कितना तो भी acid और base को measure करने के लिए scale आया उसको बोला रहा है pH scale वह पढ़ना हमने pH scale में क्या का कि एक scale बना दिया गया मानलो यह इस type का और एक नंबर दे दिया गया 1214 मानलो यहां से शुरू करते है वन टू थ्री पॉर पाइट शिक्स सेवन एट नाइन टैन 11 12 30 40 यह स्केल बना दिया गया बोले यह बीच में साथ है यह साथ का है यह मानलो वन का है कि यह वन का है तो इसमें वन लाइन यहां तक यह टू है टू लाइन यहां तक यह थ्री है मानलो थ्री लाइन यह 4 हो गया 4 लाइन लागा दो 5 हो यह 6 हो गया और यह सेवन और यह हां 8 यह नाइन यह नाइन यह यह टैन यह वह गया 11 और यह होगया 12 यह थर्टिन और यह होगया है कि इस तरह से स्केल बना दिया गया कि भइडरो भाय हैं के लिए हम स्केल के अंदर देखेंगे किपना आइडरो नियूँ कितना बिकार है यह पेपर बना दिया रहे और किसी का पीएज साथ से कम है देखो इसाथ वाली मैंने ओरिजेंटल लाइन से दिए क्यों दिए क्योंकि साथ वाली स्पीजिस का पीज साथ आज जाएगा उसको बोलेंगे न्यूट्रल शाथ पीएज ना तो होगा असेड ना होगा पेस पीएज सेवं इस कॉल टो लिख ले हो पी है शेवन इस पाल नेटन प्रता उपना चिर्प करें जो तो निट्रल चीजिए होतिनु का पी एच होताँ सेवन आब सात सेवर कोई निच्चे एंव कि हिदर आजो यह सारे हमारे सीद्ट सात से ज्याद़ यह वते हैं अगर पी एच्छ ग्रेटर देन 7 इसका मतलब क्या हुआ बेस कि अगर पी-एच लैस देन 7 इसका मतलब क्या हुआ एसे हैं कि स्केल वना दिया गए स्केल क्या आइस कि मैं बता हूं आपको इस काग़च की स्ट्रीप होती है कोई असीड़ उसमें डिप कर दो एक कलर आएगा लिटमस पेपर पर कलर आएगा उसको हम फिर वन टू फॉर्टीन की जो कलर होते हैं उन्चे मैच करेंगे जो आएगा उसकी उतनी पीछ होती जन्रल अमारे इपने भी सॉलिशन होते हैं उनके लिए होता है जब आप ठीजर ताम लोके टोर अगर साथ से जाधा है तो उसको से कम हो इसको एक बार बता हुझा आप साथ से कम हैच्छ है महाँ लोको है सीड़ है कि कि उसका प्लिश सिक्स और एक असब है उसका पी फिक अब तर मुझे आप यह बताओ इस में से स्ट्रों इस न कौन सा है कि श्रोँग एउसयक नुट्रल हएं कि आपको देखना है कि एचीड़ के केस में चितना सब्षाज ने सब्सक्राइब करें अब लगें होता है तो जैसे जैसे हम अध्य स्सेटारी की तरफ बढ़ रहे थे हैं उसको गणा रहें तो फिर्द सितना दूर जाएंगे उतना च्बढ जाएगा पिए चरह किसी ही वरै तो वो स्ट्रोंग एसिड किस से पी एस इट इकल टू थी से तो एसिड के केस में ये वाला स्ट्रोंग एसिड बहुत जाद है लेकिन जैसे हम इसके केस में जाएंगे ये क्या होंगे कि यह होंगे हमारे वीक बेस वीग बेस वीक बेस वीग बेस उस यासी दूर चले जाएगी 14 तक स्ट्रॉंग बेस टॉंग तो मतलब पी एच कि इस वह प्रफ इसका वन वह बहुत कम है और पि एच अगर किसी का ऑगा 14 तो यह हो जाएगा मॉस्ट आपको बताना था पी पी एच जो फोता है वो वन टू फौर्टिंगे एक स्केल है जिसमें हम आपको अचीड और बेस्ट की स्टेंद को मेजर करने के लिए वन टू फौर्टिंगे उसमें जो स्यवन होता है पी एच उसको निट्रल मना गया है 7 से इधर जाएंगे हम 1 तक तो धीरे धीरे 7 से इधर जा लें क्या और acidic करेक्टर बढ़ रहा है increase in acidic करेक्टर इसके इधर जाएंगे तो बढ़ेगा इसके इधर जाएंगे तो बढ़ेगा 7 neutral है यह pH की कहानी है अब एक तूसी तब यह pH के लिए अगर आप NTSC के लिए पढ़ रहे हो तो अग्या लेक्टर में हम पढ़ेगे वहां से आपको पूरा पूरा पूंसेप्ट के लिए हो जगत पीएच पीएच में क्या फरक होता है बोर्ड के हिसाब से अबने इससे ज़दा नहीं पढ़ना है डेली लाइप की यूज आएंगी पीएच के बारे में जानकर देना पढ़ेगे यह पीएच पढ़ा है अगर बेस के लिए पढ़ें तो पीएच पढ़ेंगे अब सब्सक्राइब पीएच को पीएच में पढ़े जाता है क्योंकि एक रिलेशन होता है आप याद रखेंगे प्लस पीएच इस इकॉल टू पॉर्टी तो यह अगली लेक्टर में आप सब्सक्राइब बताए जाएगा तो आज के लेक्टर में हमने जो कॉंसर्ट पढ़ा है पीएच का यह आपको पता होना ची बस चार बते यहाद रिखना है सेवन पिन्यूटल होता है यह स्केल होता वन टू फॉर्टीन का पीएच कैसे लिखते है है पी चोटा है गर पीएच बढ़ा है साथ से तो बेश है पीएच अगर साथ से कम है तो एसिड है बस इतना याद गरना है अगर साथ से हिदर जाएंगे तो एसिडी करेक्टर बढ़ेगा बस यह से जच्छ नहीं करना है दस मिनिट पार्यमेंट की चीजिएगा इसको वीव में तुटके ले तरने वाद